सभी बच्चों को नमस्कार। आज हम आपकी वर्कशीट नंबर इकतालीस, कक्षा नौवीं विज्ञान, दिनांक सात अक्टूबर की डिस्कस कर रहे हैं। जैसा कि आपको पता है कि आपका पाठ बल तथा गति के नियम चल रहा है, आज की वर्कशीट हम गति के तीसरे नियम के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे ज्ञान अपनी दीदी से पूछ रहा है कि हमने पढ़ा था कि बल हमेशा जोड़े में होता है, तो ऐसा क्यों होता है? तो इसी पे हमारा आज जो है गति का तीसरा नियम भी डिस्कस हो रहा है कि जब भी आप किसी चीज़ पे बल लगा रहे हैं तो उस वस्तु द्वारा भी कुछ बल आपके ऊपर या उस वस्तु पे लगाया जाता है जिससे उसको बल महसूस हो रहा है। तो इसीलिए कहा जाता है कि बल हमेशा जोड़े में होता है। तो इसमें क्या है, जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तो दूसरी वस्तु भी पहली वस्तु पर वापस बल लगाती है, और ये दोनों विरोधी बल मात्रा में बराबर पर विपरीत दिशा में होते हैं। और पहले बल को हम क्रिया और दूसरे बल को प्रतिक्रिया कहते हैं। तो दो शब्दों को आप याद रखना है कि क्रिया और प्रतिक्रिया कहा जाता है, और ये आपकी जो है गति के तीसरे नियम की परिभाषा भी है। जैसे कि जब आप फुटबॉल को जो है किक मारते हैं तो आपने क्रिया किया, बल लगाया उसके ऊपर, जिससे फुटबॉल जो है दूर चला गया। लेकिन जब आपने किक मारी तो आपके पैर पे बड़ी थोड़ा बहुत दर्द होता है या चोट लग जाती है कई बार, तो उसका कारण क्या है कि जो फुटबॉल द्वारा प्रतिक्रिया की गई। तो इस तरह से बल हमेशा जो है जोड़े में होता है, ये ध्यान रखना है। अब इसमें जो है गति का जो तीसरा नियम है उसको हम किस तरह से आप एक एक्टिविटी के द्वारा समझा सकते हैं। हमने दो स्प्रिंग तुला ली है, ए और बी। ए को हमने जो है यहाँ पे दीवार से या किसी हुक से बांध दिया है और उसके नीचे वाले भाग को जहाँ पे हम वजन तोलते हैं उस भाग पे दूसरी तुला को जोड़कर और बी के उस हिस्से पे जहाँ पे उसको टांगना था वहाँ से उंगली से उसको खींच रहे। अब हमने बल किस पे लगाया था? बी के ऊपर। हम बी को इधर खींच रहे, लेकिन उसी बी के द्वारा जो बल लगा वो किस पे लगा? ए के ऊपर। ठीक है, ए ने जो बल लगाया वो बी के ऊपर लगाया और उसमें अपोजिट लगा बल ए के ऊपर। तो इस तरह से क्रिया प्रतिक्रिया दोनों तरफ हो रही है, जिसके कारण आप देखोगे कि ए तुला और बी तुला में जो आपको रीडिंग मिलेगी वो बराबर मिलेगी। तो इस तरह से हम इसको आराम से समझाया जा सकता है। दैनिक जीवन में इसके कहाँ कहाँ उपयोग है वो देख लेते हैं। खेलते समय टकराने पर चोटिल हो जाना भी जो है तीसरा नियम बताता है। हम जो चल रहे हैं पैदल उसमें भी तीसरा नियम है। आपके पैर का अगला हिस्सा जो है ज़मीन के ऊपर क्रिया कर रहा है, प्रतिक्रिया में जो है ज़मीन उसको ऊपर की तरफ धकेल रही है, जिस कारण आप उसको ऊपर उठा के आगे रख पाते हैं। बंदूक से जो गोली छोड़ने पर जो होता है प्रतिक्षेपण, जिसको कि इंग्लिश में रिकॉइल कहा जाता है, वो गोली का छोड़ने की जो है प्रतिक्रिया है। ये क्रिया हो गई और ये आपकी प्रतिक्रिया। रॉकेट जो ऊपर उठ के जा रहा है तो इसमें से जो एकदम से जो गैसेस की वजह से जो जलेंगे तो धुआं जो निकलेगा वो नीचे की तरफ जा रही है और वो प्रतिक्रिया क्या हुआ कि रॉकेट ऊपर की तरफ जा रहा है। नाविक के आगे की ओर कूदने की स्थिति में नाव पीछे की ओर जाती है। अब देखो इस पैर से इसने बल लगाया, जिस कारण से नाव ने वापस लगाया तो जिसकी प्रतिक्रिया की हुई कि ये आराम से यहाँ पे कूद पाया। या हम ये कह सकते हैं कि क्रिया कर रहा था यहाँ कूदने के लिए, प्रतिक्रिया में ये पीछे भी चला गया। ट्रैम्पोलिन में जब है कूदने में आप देखोगे कि इस आदमी ने जो है नीचे की तरफ बल लगाया था और प्रतिक्रिया में ट्रैम्पोलिन ने इसको ऊपर वापस उछाल दिया। आप दीवार पे गेंद मार के खेलते हो, वो भी गति के तीसरे नियम को ही दर्शाता है। आपने क्रिया करी दीवार की तरफ बॉल फेंकने की, दीवार से वापस आई वो होगी प्रतिक्रिया। प्रश्न उत्तर देखते हैं इसके। अब इसमें जो है गति का तीसरा नियम, प्रत्येक क्रिया के लिए एक समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है, या जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तो दूसरी वस्तु भी पहली वस्तु पर बल लगाती है। दोनों विरोधी बल परिणाम में बराबर लेकिन दिशा में विपरीत होते हैं। दोनों में से आप कोई भी लिख सकते हैं। यदि कागज़ हमारे द्वारा पेन पर लगाए गए बल का विरोध नहीं करता तो क्या हम कभी लिख पाते? हम नहीं लिख सकते अगर बल वापस नहीं किया जाता, क्योंकि उल्टा बल जो लग रहा है वो कलम उठाने में मदद करता है और पृष्ठ पर लिखने के लिए कलम को खिसकाने में भी मदद करता है। एक सैनिक राइफल से गोली चलाने या दागने से पहले राइफल को कंधे से क्यों सटा लेता है? इसका कारण है बंदूक से गोली निकलने के समय उत्पन्न होने वाली रिकॉइल, जो बंदूक को कंधे पर कसकर बांधने में प्रवृत्ति में उत्पन्न अधिकांश बल को अवशोषित करने में मदद करती है, जिससे जो शूटर है वो अपने शॉट को स्थिर करता है और आराम से खड़े रह के कर सकता है, मार सकता है गोली। दैनिक जीवन में गति के तीसरे नियम के उपयोग, घोड़ा गाड़ी जो खींच रहा है, एक व्यक्ति ज़मीन पर चल रहा है, हथौड़ा एक कील को धक्का देता है, मैग्नेट पेपर जो है क्लिप को अट्रैक्ट करे। गति के तीसरे नियम की मदद से हमारे चलने की प्रक्रिया को समझाइए। तो न्यूटन के तीसरे नियम में कहा गया कि प्रत्येक क्रिया की समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है। ये चलने के लिए भी प्रासंगिक है, क्योंकि जब आप अपने पैर ज़मीन पर रखते हैं तो आप उस पर बल लगा रहे होते हैं। ऐसा करने में ज़मीन वास्तव में आप पैर पर एक समान बल लागू करती है विपरीत दिशा में, जो आपको आगे बढ़ाती है। तो उम्मीद करते हैं आपको वर्कशीट पसंद आई होगी। देखने के लिए धन्यवाद और अपने दोस्तों को भी चैनल सब्सक्राइब करने के लिए बोलें। Thank you.